तो आज का जो टॉपिक है वो आपका क्रंट अफियर्स हिमाचर प्रदेश क्रंट अफियर्स की दिरिष्टी से बहुत जादा इंपॉर्टन है देखें बहुत जल्द आपके हिमाचर प्रदेश हाई कोट के मुख्य नए देश चेंज होने वाले हैं तो वो कौन होंगे, कहां से होंगे और जो अभी प्रिजेंट वाले हैं वो कहां पर जा रहे हैं तो ये पूरे टॉपिक के बारे में हम आज बात करने वाले हैं वीडियो जारा लंबी नहीं होगी तो शुरू से लिए के लास्ट दूर देखेगा क्योंकि important topic है, बट वीडियो का शुरू से करने से पहले या मैं आपको बिल्कुल यह पताने से पहले कि कौन नए होंगे और प्राने वाले कहां जा रहे हैं कुछ बात कर लेते हैं high court के बारे में मदरास में उच नियाल्यों की स्थापन की गई थी, सबसे पहले जो आपका high court बनाया गया थी वह बंबई, कलकत्त और मदरास में 1862 में बनाया गया थी, बात करें directly हिमाचर प्रदेश high court के गठन की बारे में यानि के जो आपका उच नियाल्यों की high court की formation होती है, उनकी जो freedom होती है, सतंतरता होती है, नायक शेत्र जो होता है उनका area, उनकी क्या-क्या powers होती है, और सारी जो प्रक्रिया होती है, उनके बारे में बताया गया है, कौन से अनुछिर से 214 से लेकर 271 तक, ठीक है, और भा 217 के तहत की जाती है, अगर आपने अभी HS का exam paper देखा हो, तो अनुछिय से related बहुत सारे question पूछे गए थे, politics से जो section पूछा गया था, वो बहुत important होता है आपके लिए, क्योंकि अनुछिय बगएर पूछे जाते हैं, आपके पास रास्ट्रपती से related question पूछे जाते हैं, तो यह चीज़े आपको पताने चीए major major, जादा कुछ मैं आप डिटेल में discuss नहीं करूँ, सिर्व आपको बता रहा हूँ, कि अगर आप High Court के judge के बारे में पट रहे हो, तो उससे पहले आपको High Court के बारे में थोड़ा बहुत पता हो, तो याद रखेगा यह भी, कि भाग 6 सविधार के भाग 6 में, अनुछे 214 से 281 तक उची न्याले के बारे में पतायागा है, चाहे वो उसका गठन हो, सतंत्ता हो, नयक्षेत्र हो, उसकी पावर्स हो, सभी के बारे में, बट अनुछे 217 जो है, वो आपको important इसके बीच में याद रखना है, कि उच न्याले के न तो ये चीज़ें आपको important याद रखनी है, अनुछेद बगारा है, जरूरी आपको पतावने चीए, और सबसे पहले गठन कब किया गया था, हिमाच अप्रदेश हाई कोड का गठन कब किया गया है, ठोड़ी बहुत चीज़े, नेक्स्ट जो आपको पतावने चीए, कि न जहपाल के परामर्ष के बाद की जाती है, ठीक है, डार्टली कोशिन मनता है कि नदिशो की, हाई कोड की नदिशो की निवति कौन करता है, तो वो करता है रास्टपती, कारेकाल की बात करे तो 62 वर्ष की आयू तक ये पतपर बने रहते है, not 65, ठीक है, यहाँ पर याद र ठीक है, most important line कौन सी है कि उसकी न्युक्ति उच्टम नयले के नयधिश के रूप में अगर हो जाती है, तो वो अपना पादी छोड़ सकता है, यानि कि कोई high court का judge है, और उनकी न्युक्ति जो है, आपके supreme court के नयधिश के, supreme court के judge के रूप में हो जाती है, तो वो अपना पाद में पड़ी थी, कि अगर वो supreme court के judge के रूप में न्युक्ति हो जाते हैं, तो अपना पत छोड़ सकते हैं, केंदर सरकार ने कॉलिजियम द्वारा, supreme court में चार नए जज़ों की न्युक्ति की है, जिनमें से एक है, आपके सूरेकांथ, justice सूरेकांथ, दूसरे हैं, आपके justice इन चारों की न्युक्ति की गई है, जिनमें आपके हिमाचर प्रदेश, high court के judge सूरेकांथ भी शामिल है, तो अभी फिलाल में, जो हाल ही में ही, जो supreme court में, जज़ों की संक्या वो 27 है, और इनको मिला कर 31 हो जाएगी, ठीक है, और total जज़ों की संक्या जो है, वो 31 ही होती ह है, आपके सुप्रीम court में, ठीक है, तो प्रिजेंट में स्थाइस है, इनको मिला के 31 हो जाएगी, और ये बहुत जल्दी जो है, अपना पाद छोड़ देगे, अब बात आती है के नए कौन बनेंगी, ठीक है, तो आपके हिमाचर प्रदेश की जो मुखे नएधीश होंग है, तो यहाँ पर कुछ-कुछ important question आपके निकल के आते हैं, for example, आपको ये पता हो नीचे, कारवाहत, जो मुखे नएधीश है, उसके रूप में कौन कारे करेगा, वो करेंगे धर्म सिंग चौधरी, ने आपके कौन होंगे, वो होंगे वी रामा सुब्रमन में, बागी काम था आप तक उसको पहुंचाना, तो आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक कीचेगा, शेर कीचेगा और मेरे चैनल को पहली बार देखरे हो, तो दो सब्सक्राइब कर लीचेगा, थैंक्स वर वाचिंग, वाच्यों दे मिलेंगे, न कीचाना, तो अपिक रह से एगलें हो, तो आएक.